The ranveer show clips में स्वागत है आपका। बस देखते रहो और सीखते रहो। आपने मुझे कहा था कि आपको एक स्ट्रक्चर दिखा था हिमालय में, जो आई आस्क्ड यू कि सबसे क्रेजी चीज क्या थी।
ओ राइट, हम्म।
फिर से वो कहानी बताइए पर hindi में।
आ, हम लोग यार की टाइम की बात है, सब लोग बंद पड़े हैं, ज़्यादा कुछ मूवमेंट नहीं है। और इस टाइम पे ना जो फौना है वो भी काफ़ी फ्लरिश कर रहा है पहाड़ों में। कुछ काम आया था, हम लोग ने छः सात लोगों की टीम बनाई थी और हम लोग कुछ अचीव करने निकले थे उधर से। आ, जुनार गली करके एक पास है, माउंटेन पास का क्या होता है यार, आप इस वैली से जब उधर जा रहे हो ना तो वहाँ चीज़ें अलग होंगी, आपका टेरेन चेंज हो जाएगा, ऑल्टीट्यूड शायद नीचे जाना पड़े। तो ये बिल्टअप हुआ, जैसे ही अब यहाँ पहुँचे, यहाँ से नीचे हम जैसे ही यहाँ पे पहुँचे, फ्रॉम दिस पर्टिकुलर पॉइंट जैसे नीचे जाना था, हमने यहाँ पे कुछ देर बैठे, मतलब समिट है यार वो, यहाँ पे ना आपके राइट में माउंट त्रिशूल है, उस नाम से ऐसा लगता है कि यार ट्राइडेंट, और बगल लेफ्ट में नंदा घुंघटी है।
<laughs>
कहानी ये है कि यार नंदा घुंघटी ना जो थी वो शिवा के साथ रहेगी, है ना, अब कभी ऐसा नहीं होगा कि मैं, मैं नहीं रहूँगी शिवा के साथ, तो वो नंदा घुंघटी पहाड़ इसीलिए था कि मैं तेरे से, तुम्हारे साथ रहूँगी। इन दोनों के बीच में ये पास आता है जुनार गली। जुनार गली से नीचे की तरफ जो हम बढ़ना शुरू करें, वहाँ पे नीचे एक इलाका है जिसका नाम है शिला समुंदर। शिला समुंदर नाम ही इसलिए क्योंकि पत्थरों का समुंदर है वहाँ पे, इतने सारे रॉक्स बस पड़े हुए हैं, आप जब नीचे देखोगे तो it's a ocean of ocean है, समुंदर एकदम, बहुत सारे रॉक्स पत्थर पड़े हुए हैं। इस दिन जब मैं इस आदमी के साथ नीचे आ रहा हूँ, मनोज नाम है उनका, उनके साथ मैं नीचे आ रहा हूँ और मैं राइट में इतना बड़ा सर्कल देखा, एक नहीं पाँच छः सर्कल्स देखे जो मेरे कॉम्प्रिहेंशन से वहाँ पे ना कुछ लैंड हुआ है, क्योंकि यार इतने सिमेट्रिकल, वेरी सिमेट्रिकल, अ, इनका वो था। तो ये शिला समुंदर ये नीचे आ गए। हाँ, ये पत्थर के पीछे हमने कैंप किया था। अब इस पत्थर से ये जो पत्थर दिख रहा है ना, ये दो घाट कहते हैं इसका, दो पत्थर है यहाँ पे, ये ना आपको शेल्टर देते हैं, आ, दो दांत कहते हैं, दो घाट कहते हैं, कुछ है ऐसा नाम है इनका, दो डांक। आ, तो ये दो पत्थर ना शेल्टर देते हैं। इन पत्थरों से पहुँचने से पहले हम ऊपर से आ रहे हैं, ये पास है एक, उस वैली से चढ़ के हम इधर आ गए एंड अब हमें नीचे आना है। तो मैं जब यहाँ से हूँ तो मेरे पास ना बहुत बड़ा व्यू है इस पूरे वैली का, आ, जो कि सिर्फ पत्थर ही पत्थर हैं, शिलाज बिछे हुए हैं। आ, यहाँ से मैं मे बी पाँच सौ मीटर से भी कम ही आऊँगा नीचे। ऊपर एक टीम रह रही थी तो उनका वेट कर रहे थे हम, मैं और मनोज हम बैठे हुए थे यहाँ पे। मैंने मनोज को, मनोज वो देख, तो यहाँ से मैं अपने राइट में देखा है जस्ट, और यहाँ पे मुझे फाइव सर्कल्स दिखे हैं। जो फिफ्थ सर्कल था, either could be the head और टेल ऑफ दैट बॉडी, Of that body, that entity जो भी है ना, वो वो तो यार मैन मेड लग रहा था, इतना ज़्यादा सिमेट्री थी उसमें। बाकी जो सर्कल्स थे वो डिफरेंट साइजेस के थे।
मतलब जैसे अमेरिका में क्रॉप सर्कल्स होते हैं।
हाँ, अगर उस दिन ना कुछ एरियल व्यू मिल जाता ना उस जगह का, और मैं अब लड़कों से बोल भी रहा हूँ कि भाई ये है। उस दिन एक और चीज़ खुली, मैं मनोज को जब ये पूरा दिखाया कि मनोज ऐसे ऐसे करके दिख रहा है, मनोज का मुझे पता नहीं था ही वॉज कलर ब्लाइंड, तो वो डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पा रहे कि वहाँ पे कुछ है ऐसा, है ना।
हम्म।
उसको वो वो कलर्स नहीं दिख रहे हैं जो मैं उनको बता रहा हूँ, जो ग्रीनरी और ब्लैकनेस से बन रहे हैं।
और एक और की इनपुट यहाँ ये है कि ये किसी भी टाउन या सिटी से बहुत दूर है, मतलब इंसान वहाँ तक पहुँच नहीं सकते।
बहुत ज़्यादा दूर है ये, बहुत ज़्यादा दूर।
तो सवाल ये उठता है कि वो सर्कल किसने बनाया?
राइट राइट अब ये सवाल लेके मैं नीचे आया गाँव में, जहाँ पे मैंने क्वेश्चन बहुत लोगों से पूछा। आ, कुछ लोगों का ये मानना है कि वहाँ पे लोग आते हैं आ, वो कीड़ा जड़ी का खेती करने या फिर उसको उगाने के लिए। मेरे कॉम्प्रिहेंशन के हिसाब से, और मैं अपने फील्ड में I can tell distance logical way में बता सकता हूँ कि यार कुछ चीज़ है तो ये ऐसी क्यों है, why and how of things मैं जानता हूँ और मैं तब बताता हूँ अगर मैं समझ पा रहा हूँ। वहाँ से जब मैं उसका डिस्टेंस देख रहा हूँ, इतना दूर है वो दिख रहा है, तो मतलब वो बड़ा है। वहाँ से वहाँ तक पहुँचने में पहाड़ में मुझे लगना है एक दिन मे बी मो वहाँ से यहाँ पहुँचने के लिए, क्योंकि एरियल डिस्टेंस इतना ज़्यादा है। तो अगर वो लोग आए भी हैं तो इतना बड़ा कैसे बनाएंगे यार? इसके लिए तो आपको मैन पावर चाहिए, पत्थरों को मूव मूव करके एक, मतलब जब मैं वहाँ पहुँचूंगा ना, I am hundred percent sure कि वो एक स्टेडियम होगा। अगर मैं उस जगह में कभी अगर नेक्स्ट टाइम जाऊँगा फॉर्चुनेटली, तो वो स्टेडियम होगा इतना बड़ा, इतना बड़ा वो एंटिटी मुझे उतनी दूर से दिख रही थी।
मतलब स्टेडियम के साइज जितना बड़ा स्ट्रक्चर आपको दिखा एकदम डिस्टेंट हिमालय में,
Distance at at long distance, एक भी नहीं तीन चार थे। कुछ लोगों का ये मानना था कि वहाँ पे ग्लेशियर्स थे, और वो ग्लेशियर्स क्योंकि अब पिघल गए हैं, तो ग्लेशियर्स जब मेल्ट हुए वो मतलब जैसे ना एक पॉन्ड है, राइट, जब पॉन्ड में पानी नीचे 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 आता है तो एट दी एंड कुछ इलाके में रह जाता है, और वो नेचर ही ऐसा है कि वो सर्कुलर वे में रहता है एंड then it vanishes. तो वो लास्ट का जो पार्ट है ना वो काफ़ी प्रोमिनेंट लगता है rather than the rest of the lake. Rest of the lake में मेरे ख्याल से वेजिटेशन आ जाए या कुछ आ जाए। एक ये एक अलग बात बोली थी किसी ने, तो वो वो आपको दिख रही है, वो वो जो लाइंस दिख रही हैं बहुत सारी उस पहाड़ के जस्ट नीचे।
इस बड़े बड़े फोटो में।
हाँ, बड़े फोटो में रिज है पहाड़ का, राइट, वो जो जुनार गली लिखा हुआ है यहाँ पे, जुरा गली लिखा हुआ है, आपको दिख रहा है mount Trishul peaks, arrow towards the right. हाँ, अब इसको फॉलो करते हुए एक एरो डाउनवर्ड्स फेस कर रहा है, गली लिखा हुआ है उसमें।
हाँ। हाँ।
उस गली में हमने 400 मीटर नीचे आए हैं, तो मे बी वो जो फर्स्ट कर्व आ रहा है नीचे आते ही, देयर थ्री कर्व्स आ रहे हैं ना, वहां से मैं राइट देख रहा हूं उस त्रिशूल के बेस में,
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। गॉट
और वहां पे ये चीज है। कोई इस चीज को देख रहा है ना, आज सुन रहा है हमारी बातें, उसको जाना चाहिए वहां पे। मेरा कभी मिला मौका मैं फिर से जाऊंगा वहाँ पे, क्योंकि वो उस चीज़ ने मुझे क्यूरियोसिटी दी है। जिस दिन मैं आपसे इस बारे में बात कर रहा था उस दिन और क्यूरियोसिटी बढ़ी थी। अनफॉर्चुनेटली कुछ वहाँ पे कोई काम वाम नहीं है। अब जाना भी इतना दूर, वो यार आठ दिन वहाँ जाने में लगेंगे और with all ration and everything. और जिस जगह की मैं बात कर रहा हूँ वो तो और ही ज़्यादा दूर है। तो हम लोग ना इस इस वाले रास्ते में थे, जो आपको पूरा येलो दिख रहा है, इस येलो में करते हुए हम लोग होम होम कुंड की तरफ आ गए। होम कुंड एक बहुत स्पिरिचुअल प्लेस है, एक पानी का स्थान है। लेकिन अगर हम ट्रैक से हटके, जो ये येलो रास्ता बना हुआ है, इससे हटके और राइट में जाएं, फॉर श्योर वहाँ पे कुछ है। मुझे लगता है किसी को ज़रूर जाना चाहिए।
ये सारे इलाके मैप्ड है?
सर्वे ऑफ इंडिया ने काफ़ी सारे मैप कर रखे हैं जिनका एक्सेस टू सिविलियंस नहीं है, लेकिन बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस अभी आ गई हैं जो एक गूगल मैप्स और कॉन्टो मैप्स को मिक्स करके एक हाइब्रिड वर्जन लेके आते हैं, तो वो अवेलेबल हो जाता है सिविलियंस को, बट वो एक फिर भी परफेक्ट नहीं होगा।
हम्म।
यहाँ पे वो रास्ता भी नहीं है कि आप, और इतना हाई ऑल्टीट्यूड हो जाता है ना कि आप वहाँ जा, मतलब जानवर भी नहीं जाएगा। इस गली से जस्ट पहले जो आपको लेफ्ट में दिख रहा है ना वो लेक, वो लेक में देर आर स्केलेटन्स, बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई है।
हम्म।
इसको मिस्ट्री लेक कहते हैं इस जगह को। यहाँ पे स्केलेटन्स, हर साल इतने सारे स्केलेटन्स मिलते हैं क्योंकि ग्लेशियर पिघलता है। कहते हैं यहाँ पे 200 साल पहले आ, लोगों की, बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई थी अराउंड द वैली. बर्फ़ के साथ वो पिघल के नीचे आते हैं और उस लेक में स्केलेटन्स, बिग ह्यूमन स्केलेटन्स होंगे, बट उनका जो साइज़ है is surely for years and years back, जब ह्यूमंस थोड़े बड़े हुआ करते थे, है ना, ये तो साइंस के लिए। तो वो ये दीज आर दो स्केलेटन्स जो वहाँ पे हैं और एक ह्यूमन प्रेजेंस थी लॉन्ग टाइम अगो।
हम्म। और कुछ ऐसे हादसा हुआ होगा।
हाँ, जिसके पीछे गांव वाले कुछ अलग मानते हैं। आ, इनकी कार्बन डेटिंग हुई, they were taken to Sweden, other European countries जहाँ पे लोगों ने रिसर्च किया, तो there are lot of theories that have come up. कुछ लोग ये कहते हैं कि यार राजा को रानी ने मना करा था कि वहाँ मत जाओ, राजा को एक जगह जाना था एक्सप्लोर करने के लिए वो एरिया दूसरी तरफ, और रानी ने मना कर रखा था, तिथि अच्छी नहीं थी और ये गलत चीज़ हो गई उनके साथ। एक ही कहानी वहीं के लोकल गाँव की है। दूसरी कहानी ये है कि एक एक्सप्लोरेशन चल रहा था मुगल्स के टाइम पे, maybe prior to early Mughal invasion के टाइम पे, कि यार इधर की तरफ आना है, हिमालयस को एक्सप्लोर करना है, तो ये लोग इस तरह फंस रखे थे, हेल स्टॉर्म आया and they all got stuck and died. बाकी ये जो यूरोपियन uh, वो है स्कूल ऑफ थॉट्स, उनका ये मानना है कि ये एक एक्सपीडिशन ही था, लेकिन इतने बड़े बड़े हेल स्टॉर्म गिरे हैं कि इनको स्कल पंचर हुआ है इतने ज़्यादा हेल स्टॉर्म्स में, and that's how they died. कुछ मान्यता ये भी हैं, ये काफ़ी पुरानी होंगी, जिस जो मैं बताने वाला हूँ आपको, आप गेस करना कि लोग ना त्रिशूल से इधर की तरफ आते थे, उधर की तरफ के लोग त्रिशूल से इधर की तरफ आते थे, जस्ट बिकॉज यहाँ के लोग थोड़ा समृद्ध थे, अच्छा पानी है, अच्छा खाना है के लिए उधर से इधर आते थे, just to get all the resources, बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज। तो यार हुआ ये कि लोग लोग शिवा के बहुत मानते हैं, शिवा को, उन्होंने पूजा वूजा करी कि यार हम लोगों के साथ बड़ा वो हो रहा है और कुछ बैरियर चाहिए, ये लोग ना आ पाए, हमें बचाओ। तो शिवा ने बोला यार मेरे साथ मेरी नंदा रहती है, मेरी पार्वती रहती हैं, उन्होंने वहाँ पे नंदा घुंघटी बना दिया, जो कि एक फिर बैरियर बन गया। तो जो लोग उस टाइम पे आ रहे थे वो लोग वहाँ पे फंस गए एंड दे डाइड। तो स्टोरीज हैं, कहानियाँ हैं बहुत सारी। कंक्रीट क्या है, ये सब वही है, ये ये सारी बोन्स वहीं की हैं।
ये वही है, ये या तो ये बहुत अजीब पर्सपेक्टिव से शॉट लिया, या तो ये हड्डियां बहुत बड़ी हैं।
बहुत बड़ी हैं, नहीं नहीं बड़ी हैं, सच में बड़ी हैं,
<laughs> मतलब कितनी बड़ी होगी ये? अगर किसी की टांग है, मतलब that person will probably be at least seven feet tall,
बड़ी हैं, may be even more. हाँ हाँ ये हैं, बड़ी हैं, मैंने उठाई है और मैंने मैंने मेजर भी करा है।
मतलब Giant bones.
Very giant bones. And even वो जो स्केलेटन्स है ना, अब तो मुझे लगता है कि जिस टाइम पे मैं गया था बहुत सारे हेड स्कल्स थे, अभी तो ये सब टूटे टूटे वाले पड़े हैं, अभी स्कल्स सारे वहाँ से गायब हो रहे हैं हल्के हल्के, और ये भी बड़े स्कल्स हैं, छोटे मोटे स्कल्स नहीं है। हाउएवर द द दांत इज स्टिल एक्टिव, जो दांत है ना स्केलेटन्स में वो अभी तक हैं, the flesh is all diminished, बाकी सब कुछ, लेकिन दांत अभी तक थे वहाँ पे। ये है मिस्टीरियस लेक, काफ़ी टाइम लगता है जाने के लिए, लेकिन अभी तो काफ़ी बैन भी करा है उत्तराखंड सरकार ने उस जगह के, काफ़ी, क्योंकि बुग्याल्स को काफ़ी नुकसान हो रहा था, मेडोज़ को, तो अब, अब पर जाते हैं लोग, जाते हैं।
और कौन सी ऑकल्ट ओरिएंटेड जगह देखी है आपने, थोड़ी सी mysterious?
मिस्टीरियस जगह बहुत हैं पहाड़ों में, तो बहुत ज़्यादा ही हैं।
Which one stayed with you?
This will stay with me forever.
और कुछ?
नेपाल में काफ़ी जगह, हिमालयज़ में ही।
आप घूमे हो नेपाल में?
हाँ, नेपाल में अन्नपूर्णा रीजन के अराउंड काफ़ी घुमा हूँ। अब वो है ना, जब वहाँ पे जब किसी की मृत्यु हो रही है कहीं पे, तो वो जो बॉडी है, जो एंटिटी है जिसने अपने प्राण त्याग दिए, वो इट हैज़ बिकम, वो पहाड़ का अब पार्ट बन चुका है। उसकी जो लाइफ, उसकी जो एनर्जीज हैं, वो अब पहाड़ की हैं। और जब आप वहाँ जाते हो आपको वो एहसास हो जाता है यार कि मे बी इट्स बिकॉज मुझे पहाड़ के आ, मुझे पता है कितना एफर्ट लगता है वहाँ जाने के लिए ना, तो मैं उस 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 करेज, उस एफर्ट को फील कर पाता हूँ and maybe that's how I मैं अपनी वाइब खुद बनाता हूँ, है ना, कि उस बंदे की मृत्यु कैसी हुई, क्या उसके सर्कमस्टांसेस रहे होंगे। तो बैड फीलिंग और सैडनेस तो आनी है क्योंकि I have been there myself, है ना। तो इफ़ कि कोई अनफॉर्चुनेट है अगर किसी भी मृत्यु होती है, और अन्नपूर्णा रीजन में बहुत हुई है, बहुत सारी डेथ हुई हैं जिन लोगों ने क्लाइंब करने की कोशिश करी।
अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा तो ऐसे ही हजार क्लिप्स अपलोड किए गए हैं इस चैनल पर, बस देखते जाओ और सीखते जाओ।